Dosto स्वागत करता हूं एक और वीडियो में। आज की वीडियो में भी हम Diabetes के टॉपिक पर ही बात करेंगे। वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाला है, पूरा देखिए, आपका ज्ञान बढ़ेगा, इसकी बिल्कुल मत कीजिएगा। वीडियो के एंड में मैं मेरी रैंडम ब्लड शुगर भी जांच करूंगा और बताऊंगा कि मेरी रैंडम ब्लड शुगर क्या है। तो दोस्तों वीडियो की शुरुआत करते हैं और बात करते हैं युवाओं की। बहुत से युवा ऐसे होते हैं जिनको Diabetes तो हो जाती है, लेकिन उनको पता भी लग जाता है वक्त रहते, लेकिन वो लापरवाही बरतते हैं, Diabetes को सीरियसली नहीं लेते हैं। न तो वो दवाइयाँ लेते हैं, न अपनी लाइफस्टाइल में चेंज करते हैं, न खान पान में चेंज करते हैं, और वो ऐसे ही चलते रहते हैं। शुगर को नज़रअंदाज करके ना, और जैसा खा रहे हैं वैसा ही खाते रहते हैं, वैसे ही चलते रहते हैं। पाँच साल छः साल बाद जब उनको प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा आ जाती है, फिर वो हॉस्पिटल पहुंचते हैं। वहाँ जाके पता चलता है कि उनके मल्टीपल ऑर्गन्स फेल हो चुके हैं, किडनी डैमेज हो चुकी है, हार्ट की आर्टरीज में ब्लॉकेज आ चुके हैं, आंखों की रोशनी कम हो चुकी है, बहुत सी प्रॉब्लम, गंभीर बीमारियों ने उसको जकड़ लिया है। फिर जाके वो डॉक्टर की शरण में जाते हैं और फिर Diabetes को सीरियसली लेते हैं कि सर अब हमें ठीक कीजिए किसी भी कंडीशन में। फिर वो डॉक्टर से ये बोलते हैं, ये कहते हैं वक्त निकल चुका है। अगर वही युवा, वही व्यक्ति समय रहते सचेत हो जाता है, Diabetes को सीरियसली ले लेता, तो बहुत सी गंभीर बीमारियां होने से बच सकता था। तो दोस्तों ये जो Diabetes है ये आगे चल के ना बहुत सी गंभीर बीमारियां आपको दे देंगी अगर आप सचेत नहीं होंगे तो। सबसे पहले बात करें आंखों की। अगर आप सचेत नहीं होगे तो आपकी आंखों की रोशनी भी जा सकती है और वो रोशनी फिर वापस नहीं आएगी। एक तो होता है कि आप पर्टिकुलर एक एज में चले गए, आपकी एज की वजह से रोशनी कम हुई है, आपको मोतियाबिंद हो गया उसकी वजह से रोशनी कम हुई है, तो उसका तो इलाज है, आप ठीक करवा लोगे। लेकिन अगर Diabetes की वजह से आपकी आंखों की रोशनी चली गई तो वो वापस लौट के नहीं आएगी, क्योंकि जो आपका रेटिना जो होता है ना, आंख का रेटिना, उसके आसपास जो खून की जो नसें होती है वो नसें Diabetes की वजह से फूल जाती है और एक टाइम बाद वो कोलैप्स कर जाती हैं। कोलैप्स अगर कर गई तो फिर आपकी रोशनी चली जाएगी, फिर आप डॉक्टर के पास जाओगे कुछ नहीं होगा। समय रहते आप, अगर आपको Diabetes है तो समय रहते आप आंखों की प्रॉपर जांच करवाएंगे, एक आंखों के स्पेशलिस्ट के पास जाएंगे, साल में एक या दो बार आप रैंडम जांच कराएंगे। जो डॉक्टर है वो आपकी जो पुतली है उसमें दवा डाल के ना उसको चौड़ा करेगा, मतलब उसको फैलाएगा, और उसके अंदर दूरबीन के द्वारा, मशीन के द्वारा जो खून की जो नसें होती है उसका साइज चेक करेगा कि वो नॉर्मल है कि फूली हुई है। अगर उसको लगेगा कि वो एबनॉर्मल है तो शुरुआती स्टेज में कुछ मेडिसिन्स की सहायता से उसको ठीक किया जा सकता है, या फिर कुछ लेज़र का ट्रीटमेंट आ रहा है उससे भी उसको ठीक किया जा सकता है। तो आप अगर आपको Diabetes है तो आप समय समय पर आप अपनी आंखें ज़रूर दिखाइए। सेकंड है हार्ट।
हार्ट की आर्टरीज में भी ब्लॉकेज दोस्तों Diabetes की वजह से आता है। ये अमूमन देखा गया है कि जो हार्ट अटैक के जो केस आते हैं उसमें ज़्यादातर वो केस आते हैं जिनके Diabetes रहा है, Diabetes की हिस्ट्री रही है। अगर आपको Diabetes है तो साल में एक या दो बार आप लिपिड प्रोफाइल की जांच जरूर करवाइएगा, उसमें आपका बैड कोलेस्ट्रॉल का स्तर आपको पता लगता रहेगा कि उसका स्तर ठीक है या ज़्यादा है। इसके अलावा आपके हाथ पैरों में भी प्रॉब्लम आ सकती है दोस्तों, आपका जो नर्व सिस्टम है उसमें प्रॉब्लम आ सकती है Diabetes की वजह से। तीसरा जो आपकी किडनी है, किडनी Diabetes की वजह से कोलैप्स हो जा हो सकती है। अगर किडनी कोलैप्स हो गई तो उसके बाद या तो किडनी का ट्रांसप्लांट करवाइए या फिर वीक में आपको दो बार डायलिसिस की प्रोसेस से गुजरना पड़ेगा, जो कि एक बहुत पेनफुल है। इसलिए किडनी को बचाने का सबसे सिंपल और आसान तरीका यही है कि आप अपनी Diabetes, अपने शुगर लेवल को कंट्रोल में रखें। साल में एक या दो बार किडनी फंक्शन का पूरा टेस्ट जरूर करवाइएगा कि आपकी किडनी ठीक से काम कर रही है कि नहीं कर रही, उसका जो फंक्शनल सिस्टम है, उसका जो फंक्शन है वो ठीक से काम कर रहा है कि नहीं कर रहा। इसके अलावा एक सिंपल टेस्ट होता है यूरिन का, पेशाब की एक जांच होती है। आपके आसपास जो भी गवर्नमेंट हॉस्पिटल है वहां पर फ्री ऑफ कॉस्ट आप एक पेशाब की जांच करवाइए। पेशाब की जांच में सिंपल एक जांच के अंदर तीन चीज़ें निकल के आएगी। पहली, आपके जो पेशाब है उसके अंदर ग्लूकोज आ रहा है कि नहीं आ रहा। दूसरा, उसके अंदर प्रोटीन आ रहा है कि नहीं आ रहा। तीसरा, उसमें कीटोन आ रहे हैं कि नहीं आ रहे। अगर उसके अंदर ये तीनों चीज़ें आ रही हैं तो शुरुआती स्टेज में कुछ दवाइयाँ दे के डॉक्टर इसको ठीक कर देंगे। अगर आप सचेत नहीं होगे, बराबर मात्रा में उसके अंदर प्रोटीन आता रहा तो आगे चल के किडनी कोलैप्स हो जाएंगी, किडनी डैमेज हो जाएगी। तो दोस्तों ये गंभीर बीमारियां हैं, इसके अलावा भी बहुत सी बीमारियां हैं। आपकी याददाश्त है वो भी कमज़ोर हो जाएगी, आपका वेट लूज हो जाएगा। सभी बीमारियों की जो जड़ है वो Diabetes है, शुगर है। शुरुआती स्टेज में इस जड़ को निकाल फेंकिए तो आप आगे चल के इन फ्यूचर इन डिजीज से होने से बच जाएंगे, जो कि गंभीर मेजर डिजीज हैं। तो दोस्तों इससे बचने का आसान तरीका यह है कि अपने शुगर लेवल को मेंटेन रखिए। वैसे तो दोस्तों सो शुगर लेवल जो नॉर्मल इंसान का होता है वो खाली पेट 110 यानी फास्टिंग 110 के आसपास आनी चाहिए और खाना खाने के दो घंटे बाद 140 होना चाहिए। लेकिन जो डायबिटिक पेशेंट है उसका एक अलग से शुगर लेवल मेंटेन वो कर सकता है, क्योंकि वो 110 और 140 नहीं कर पाएगा। वो एक अलग ही, अगर उसका नहीं होगा तो वो एक अलग ही समस्या में, टेंशन में दिन गुजारता रहेगा कि यार मेरा ये पैरामीटर नहीं आ रहा है। तो उसके लिए अलग से पैरामीटर है, वो खाली पेट 130 तक मेंटेन कर सकता है और खाना खाने के दो घंटे बाद वो 180 तक मेंटेन करके चले।
180 तक आपके अगर शुगर मेंटेन रहता है खाना खाने के दो घंटे बाद, तो वो आपके अंग को कोलैप्स नहीं करेगी, अंग को डैमेज नहीं करेगी। अगर वो 180 तक खून में है, 180 तक खाना खाने के दो घंटे बाद 180 मिलीग्राम पर डीएल तक है, तो वो फिर यूरिन के थ्रू बाहर नहीं निकलेगी, क्योंकि वो आपके ऑर्गन्स को डैमेज नहीं करेगी, वो आपकी किडनी तक नहीं पहुंचेगी। तो ये कुछ ध्यान रखने की बात है दोस्तों। खाना ठीक से खाइए, कार्बोहाइड्रेट का इंटेक कम कीजिए, इसके अलावा आप, अ, एक्सरसाइज कीजिए। स्मोकिंग अगर आप कर रहे हैं तो स्मोकिंग छोड़ दीजिएगा, क्योंकि स्मोकिंग की वजह से भी शुगर इंक्रीज होता है, शुगर बढ़ता है। तो दोस्तों I hope आपको नॉलेज अच्छी लगी होगी। अब मैं अपना एक रैंडम ब्लड शुगर आपको दिखा देता हूं कि आज मेरा रैंडम ब्लड शुगर क्या है। तो चलिए टेस्ट करते हैं। स्ट्रिप निकाल लेते हैं पहले, ग्लूकोमीटर रेडी, और अब करते हैं प्रिक। ब्लड आ चुका है दोस्तों, और हम मशीन को खून दे देते हैं। मशीन चालू हो गई, काउंटिंग शुरू हो गई। अब देखते हैं कितना आता है। 116, ये मेरा रैंडम आया है दोस्तों, 116। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। I hope video आपको अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को शेयर कीजिएगा ताकि और भी लोगों की नॉलेज बढ़े। फिर मिलेंगे किसी नई वीडियो नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, बाय बाय।